अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे one missed call की, जो 2008 में आई थी, जो रीमेक है जापानीज मूवी का, जो 2003 में आई थी इसी नाम से। हॉलीवुड वाले भी रीमेक बनाने में चैंपियन है। तो बस देखते हैं क्या बनाया है इन्होंने। मूवी स्टार्ट होती है एक हॉस्पिटल से, जिसमें आग लगी हुई है। फायर फाइटर उसको बुझाने में लगे हुए होते हैं और एक बच्ची को बाहर लेके आते हैं। उससे उसकी मॉम के बारे में पूछते हैं, लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती। हो सकता है सदमे में हो। और सीन चेंज होता है और हम मिलते हैं शेरी से, जो अपने घर में स्टडी कर रही होती है और एक छोटा सा तालाब भी है यहाँ। उसकी बिल्ली को वहाँ पे कोई आवाज आती है तो ये पानी में चेक करने जाती है कि अचानक एक हाथ निकलता है और शेरी को पकड़ के पानी में ले जाता है। अबे ये कौन था? और पानी के ऊपर एक लाल कलर की कैंडी आती है और ये सब तमाशा उसकी बिल्ली देख रही होती है, तो वो हाथ पकड़ के उसको भी पानी में ले जाता है। और हम देखते हैं कि शेरी का मोबाइल खुद ब खुद चलने लग गया है, कॉन्टैक्ट लिस्ट में घुसा हुआ है वो। अब एक घर में स्टूडेंट्स की पार्टी हो रही होती है, जिस पे हम मिलते हैं बैट से, और इसकी पार्टी में लियान भी आती है और ये उसको ऊपर रूम में लेके जाती है। और ये शेरी की मौत के बारे में बात कर रहे होते हैं, क्योंकि ये सब स्टूडेंट होते हैं एक साथ। के जबी लियान का मोबाइल रिंग करता है और ये ringtone उसकी होती भी नहीं है और ये कॉल शेरी के नंबर से आ रही है। अब ये हैरान हो जाते हैं और इतना कम नहीं था कि वो कॉल भी फ्यूचर से आई है दो दिन बाद की। ये वॉइस नोट सुनते हैं और उसमें लियान की वॉइस होती है जो काफी परेशान रख रही होती है और बिल शोर से चीखती है। तो ये दोनों हैरान और परेशान हो जाते हैं, ये सब क्या था। अब डिटेक्टिव एंड्रूज से मिलते हैं, जिनको हॉस्पिटल में बुलाया गया है एक लाश की पहचान के लिए जो उनकी बहन की है, और उसके मुंह से भी एक लाल कलर की कैंडी निकली है जैसी शेरी के पास नजर आई थी। अबे कुछ तो कनेक्शन है। अब सब कॉलेज में आते हैं जहाँ पे लियान को अजीब से हेलुसिनेशन आते हैं। कभी बाहर कोई दिख रहा होता है, कभी पेट के हाथ में कीड़े शीरे चल रहे होते हैं। ये काफी परेशान हो जाती है। क्लास के बाद पेट उसको कॉफी के लिए ऑफर करती है, मगर ये मना करके लाइब्रेरी में चली जाती है। और वहां से निकलने के बाद ये अपने घर की तरफ जा रही होती है तो फिर से इसको हेलुसिनेशन आने लगते हैं, टीवी फेस के रोग दिखने लगते हैं। तो ये परेशान होके पेट को कॉल करती है और ये उसके पास दो मिनट में आने के लिए बोलती है। अब टाइम भी वही हो जाता है जो शेरी के कॉल के टाइम पे लिखा हुआ था, और ये बातें भी वॉइस नोट वाली कर रही होती है और ये चीख मारते हुए बुर्ज से नीचे गिरती है और ट्रेन से टकरा जाती है। पेट जब तक वहां पे आ गई थी और ये सब देख रही होती है, उसको ईविल टाइप का भी कुछ नजर आता है और एक आवाज भी आती है, लेकिन वहां पे कोई होता नहीं है। अब लियान मर जाती है, लेकिन उसके मोबाइल से एक नंबर डायल होने लगता है, तो ये भी परेशान हो जाती है, ये सब क्या हो रहा है। अब पुलिस और एम्बुलेंस भी यहाँ पे आ जाती है और इसके मुंह से भी सेम कैंटी निकली है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है। दो दिन बाद टेलर एक लड़की को यही सब बता रही होती है कि जिसके पास कौर आती है वो मारा चाहता है फलाना टिमाका। तो ब्रायन उस पर गुस्सा होने लग जाता है, ये सब बकवास बातें, ऐसा कुछ भी नहीं होता। लेकिन बेथ आगे कहती है ऐसा ही हो रहा है यहाँ पे। अब ब्रायन को भी हेलुसिनेशन होने लगते हैं और ये वहां से चला जाता है। इसको भी इविल टाइप के फेस नजर आने लगते हैं। रो भैया कुछ तो मुसीबत है। अब इसके पास पेट आती है कि क्या हो गया, क्यों परेशान हो। तो ये अपना फोन दिखाता है जिसमें दो तीन बहरे लियान की कॉल आई थी और इसी की आवाज में वॉइस नोट था।
और कॉल का टाइम और अभी दोनों सेम हो रहे होते हैं। ये वहाँ से जाने लगता है तो एक कार से इसका एक्सीडेंट होते हुए बचता है। तो पैट उसको आवाज़ देती है, अपना मोबाइल तो दे लो लड़के। तो ये वापस उसको लेने आता है। और जो वॉइस नोट पे बातें थी ना, ये वही करने लगता है कि जब भी बिल्डिंग के ऊपर एक ब्लास्ट होता है और एक रॉड ब्रायन के अंदर आके घुस जाती है और ये वहीं पे मारा चाहता है। अब इसके मुँह से बताओ क्या निकलता है? कैंडी! सही जवाब। पैट को फिर से वही आवाज़ आती है, लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं होता। ये भी परेशान हो जाती है। सारा ये मुसीबत क्या है बे? ये एक ऑफिसर के पास जाती है कि मेरे दोस्तों के पास मरने से पहले कॉल आती है और एक रेड कलर की कैंडी भी निकलती है। कुछ तो कनेक्शन है, पता करना होगा। रेडियो ऑफिसर कहती है, अरे मोबाइल में कोई वॉइस नोट नहीं मिला। और इसकी बातों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देती। लेकिन इनकी बातें ध्यान से डिटेक्टिव सुन रहा होता है और वो पेट से बात करने जाता है। अरे मेरी बहन की भी मौत ऐसी ही हुई थी। वो और शहरी हॉस्पिटल में इंटर्न थे और शहरी की मौत से दो तीन पहले मेरी बहन की मौत हुई है और उसके मुँह से भी कैंडी निकली है। मतलब कुछ तो कनेक्शन है इन सब मौत का। वो अपना कार्ड पैट को देता है कि कोई भी मसला हो मुझसे राब्ता करना। पैट घर पे आती है तो उसकी रूममेट टेलर काफ़ी परेशान बैठी हुई होती है। तो ये समझती है, रो भैया, इसके पास कॉल आ गई। लेकिन नहीं, वो डरी हुई है कि ब्रायन के पास उसका भी नंबर था। कहीं नेक्स्ट कॉल इसी को ना आ जाए और इसको मरना नहीं है। अबे लड़की मरना चाहता कौन है? तो ये दोनों के मोबाइल से बैटरी निकाल के उसको फेंक के दिए कि मोबाइल ऑफ़, अब कोई कॉल नहीं आएगी। और ये दोनों आराम से सो जाते हैं कि जब भी रात को ringtone की आवाज़ आती है तो ये परेशान होकर चेक करने जाते हैं। तो ये टेलर के मोबाइल में ही कॉल आई हुई होती है और उसमें उसकी वीडियो होती है जो मरने के टाइम की है। बिना बैटरी के चल रहा है ये मोबाइल। कौन सी कंपनी का है? नेक्स्ट डे ये टेलर के मोबाइल को तोड़ देते हैं। नो मोबाइल नो कॉल, सारा काम फिनिश। अबे ये काम कॉल करने से पहले करना था ना। ये कर आने रखते हैं तो इनको एक आदमी मिलता है जो रियलिटी शो का प्रोड्यूसर है और उसको इस स्टोरी के बारे में पता चल गया है। तो वो टेलर को अपने शो में बुलाता है जहाँ पे ये लाइव एक्सॉर्सिज्म करेंगे उस पे और उसकी जान बचाएँगे और ये इसको एक मोबाइल भी देता है। लेकिन पैट इन सब बातों के लिए मना कर देती है और जो मोबाइल इसने दिया था ना, उस पर टेलर को वापस से कॉल आ जाती है। अबे चाचा, बचाने के लिए आए हो या मरवाने के लिए? ये दोनों घर पे आती हैं तो टेलर कहती है, हो सकता है ये अंकल मेरी हेल्प कर सकें। अबे ये सब ड्रामा कर रहा है, ये पुट्टा अपने शो की टीआरपी बढ़ाना चाहता है। नेक्स्ट मॉर्निंग पैट को टेलर का एक नोट मिलता है, मैं अपने मॉम डैड के पास जा रही हूँ कि जब यहाँ पे डिटेक्टिव आ जाता है। इन सब कॉल का कनेक्शन है अब इसमें। जो मर चुका है ना, उसके नंबर से नेक्स्ट विक्टिम को कॉल होती है और दो तीन बाद वो भी मारा जाता है। फिर वही की वही कहानी वापस हो जाती है। जैसे ब्रायन को लियन की कॉल आई थी, लियन को शेरी की कॉल आई थी और उसको मेरी बहन की कॉल आई थी और मेरी बहन को एक रेटी मैरी की कॉल आई थी। अब डिटेक्टिव मैरी के घर जाने लगता है इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो इसके साथ पैट भी आ जाती है। घर में खाली बैठी हुई क्या करती वो? मैरी के घर में कोई भी नहीं था, लेकिन इसका घर अजीब सा है। पैट को यहाँ पे मैरी की एक पिक्चर मिलती है जिसपे वो और उसकी दो बेटियाँ होती हैं। डिटेक्टिव को यहाँ पे नैनी कैमरे की एक सीटी मिलती है अरे वो कैमरा जो बच्चों के रूम में लगाते हैं, हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं होता इसका। अबे बच्चों के रूम ही बहुत मुश्किल से होते हैं। ये दोनों उसको चेक करते हैं तो हम उसमें मैरी की दोनों बेटियों को देखते हैं। तो डिटेक्टिव उनके रूम में जाता है, मगर यहाँ पे उसको कैमरा नहीं मिलता, लेकिन उसको मिलता है इनहेलर, जिसकी आवाज़ सुन के पैट डर जाती है, क्योंकि ये वही आवाज़ है जो उसको अपने दोस्तों के मरने के टाइम पे सुनाई दी थी और कोई नज़र भी नहीं आया था। ये दोनों और इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो पता चलता है मैरी की बड़ी बेटी एस्थमा के अटैक से मर चुकी है। अच्छा तो वो इनहेलर उसी का ही होगा। और अप्रैल और मई इन दो महीनों के दरमियान मैरी अपनी छोटी बेटी को नौ दफ़ा हॉस्पिटल में लेके आई है। कभी उसका हाथ चल जाता है, कभी वो सर्फ पी रहती है, कभी उसको सुई चुपी हुई होती है। तो पैट कहती है, अरे मसला इसकी अम्मी में रख रहे हैं मुझको, मेंटली ठीक नहीं है वो, जिसकी वजह से वो खुद बच्चों को जख्मी करती हैं और फिर उनकी केयर करती हैं। इसी वजह से शायद बड़ी बेटी मर गई। और पता चलता है हॉस्पिटल में एक साइकेट्रिस्ट नर्स ने भी इसी बारे में मैरी से बात की थी और ये नर्स डिटेक्टिव की बहन ही थी। अच्छा ऐसे कहानी शुरू हुई है। तो इनको लगता है मैरी को शक हो गया था कि वो पकड़ी जाएगी, तो वो अपनी छोटी बेटी को लेके यहाँ से गायब हो गई। अब ये टीवी देखते हैं तो टीवी में इनको दिखती है टेरर और ये उसी शो में चली गई है और वो लाइव शो में इसका एक्सॉर्सिज्म करेंगे फुल टीआरपी। तो ये दोनों उस शो वाले चर्च की तरफ़ जाने लगते हैं और टेरर की इनको कॉल आती है जो पैट से सॉरी करती है और कहती है ये सब सही कर देंगे सब कुछ। अरे टेरर ये कुछ भी सही नहीं करेंगे, तुम्हें मामू बना देंगे। अब इसको भी एलोसिनेशन स्टार्ट हो जाते हैं और शो स्टार्ट होता है और अंकल एक्सॉर्सिज्म स्टार्ट करते हैं। रो ये दोनों भी यहाँ पे आ गए कि अचानक लाइट बंद होती है और कोई इनविजिबल फोर्स टेरर का गला दबा के उसको चाँद से मार देती है और उसके मुँह से भी कैंडी निकलती है। और अब पैट के पास कॉल आती है जिसमें कर का टाइम होता है। डिटेक्टिव वॉइस नोट सुनता है जिसमें पैट कह रही है क्यों, प्लीज़ मुझे बताओ क्यों, और ये उसका मोबाइल तोड़ देता है। फिर ये पैट के घर पे जाते हैं जहाँ डिटेक्टिव आज यहीं पे रुकेगा और यहाँ पैट की पास स्टोरी पता चलती है कि इसकी मॉम भी बचपन में इसमें काफी जुल्म करती थी और इसके अप्पू ने अपनी जान दे दी थी। अब ये अपनी मॉम से बात भी नहीं करती। डिटेक्टिव को कॉल आती है और उनको पता चल गया कि मैरी की छोटी बेटी कहाँ पे है, जो एक फॉस्टर रूम में। तो ये दोनों उसके पास जाते हैं। अरे ये तो स्टार्ट वाली बच्ची है ना, और इससे इसकी मॉम के बारे में पूछते हैं, लेकिन ये अब भी कुछ भी नहीं कहती। और उसके टेडी बियर से एक म्यूज़िक प्ले होता है और ये वही है ringtone वाला म्यूज़िक। अबे तेरी। तो ये दोनों वहाँ से बाहर आ जाते हैं और अलग अलग होके इन्वेस्टिगेशन करने के बारे में सोचते हैं। डिटेक्टिव पैट को एक फोन देता है कि कोई भी मसला हो तो मुझे कॉल कर देना, और जाते टाइम पैट को उस बच्ची के पीछे एक औरत का भूत दिखता है। ये उस हॉस्पिटल के बारे में research करती है जहाँ पे लॉरेल थी और आग रखी थी, और उसी सिलसिले में एक डॉक्टर से मिलती है जो उस टाइम वहीं पे था। तो वो बताता है हाँ आग रखने के टाइम लॉरेल अपनी मॉम के साथ थी। अब पैट उस हॉस्पिटल की तरफ़ जाने लगती है और डिटेक्टिव को कॉल करके बताती है मैरी वहीं पे थी, लेकिन रिकॉर्ड में ना वो मिली ना उसकी लाश, मतलब हॉस्पिटल में उसकी लाश है।
और वो ही फ़ोन में पूत वूत बन के ना घुस के सबको मार रही है। तो मैं तो वहीं जा रही हूँ, तुम भी जल्दी वहाँ पे आ जाओ। बेथ हॉस्पिटल में जाने रखती है, लेकिन फ्रंट गेट लॉक होता है। तो कोई बात नहीं, ये बैक डोर से अंदर चली जाती है और अब इसके साथ एबनॉर्मल हरकतें होने लगती है। एक कोस उसको पकड़ के अपने साथ घसीट के लेके जाने रखती है। तो ये जैसे तैसे खुद को बचाती है और अब तक डिटेक्टिव भी यहाँ पे आ गया। ये दोनों यहाँ से बाहर निकलने की करते हैं, मगर सब कुछ तो लॉक है। तो ये एक रूम में आते हैं और कोई डिटेक्टिव को ज़ोर से पिटता है, जिससे वो बेहोश हो जाता है और रूम लॉक हो जाता है। अब इसको एयर डक्ट का रास्ता दिखता है तो ये उसमें घुस जाती है। बहुत कम बचा है इसके पास टाइम के अंदर उसको एक चरी हुई लाश मिलती है और उसके हाथ में मोबाइल, जिसमें अभी भी कॉलिंग जा रही है। ये पक्का मैरी होगी। बेथ मोबाइल लेके तोड़ देती है कि जब राश में हलचल होना शुरू हो जाती है, ये भागती है वहाँ से, लेकिन राज उसको पकड़ लेती है और उसके ऊपर आ जाती है। बेथ कहती है प्लीज़ डोंट हर्ट मी और राज कुछ भी नहीं करती, बस फॉरगिव मी कहती है और टाइम कंप्लीट हो जाता है। बेथ बच गई और डिटेक्टिव भी इधर आ जाता है और अब पुलिस भी यहाँ पे आ गई और डिटेक्टिव कहते हैं, मेरी फ़र्स्ट पर्सन थी, उसके बाद मेरी बहन को कॉल आई और सिलसिला जारी रहा। और ये कहती है, मुझे इधर चाँद के लाया गया था, मारने के लिए नहीं, बचाने के लिए, वरना मरना होता ना, मैं उसी टाइम मर चुकी होती। डिटेक्टिव उसको घर पे छोड़ता है और इन दोनों में भी पॉन्टिंग हो गई है। हूँ डिटेक्टिव फॉस्टर रूम जाता है लॉरेर को बताने के लिए कि उसकी अम्मी मर चुकी है, लेकिन वो सो रही होती है तो ये उसका टेडी बियर चेक करता है। जिसपे एक नैनी कैमरा निकलता है। अच्छा यहाँ से सब रिकॉर्ड हो रहा था और ये रिकॉर्डिंग चेक करते हैं तो पता चलता है मैरी नहीं बल्कि एरी थी जो अपनी छोटी बहन पे जुल्म करती थी। हर दिन एक नए स्टाइल से, आज वो चाकू से उसका हाथ काटने वाली होती है कि जब ही मैरी यहाँ पे आ जाती है और एरी को रूम में लॉक करके लॉरेर को हॉस्पिटल लेके चली जाती है और उनके चाहते ही एरी को एस्थमा का अटैक आ जाता है। वो अपनी मॉम को कॉल करने रखती है तो बस उसी टाइम उसकी मौत हो जाती है। लॉरेर भी इधर आ जाती है तो ये पूछता है, बेटा तुम्हें जब सब पता था तो तुमने बताया क्यों नहीं? वो मुझे एक कैंडी देती थी और मैं चुप हो जाती थी। डिटेक्टिव फौरन बेथ को कॉल लगाते हैं जो वो पिक निकलती और जो मोबाइल डिटेक्टिव ने बेथ को दिया था उस पर एक कॉल आती है और एक नया टाइम आता है, आज रात के ग्यारह बजे का, जो बस होने वाले हैं। और बेथ घर में सुकून से आराम कर रही है, जान बची है उसकी, लेकिन वापस से एबनॉर्मल हरकतें होने लगती हैं और डिटेक्टिव यहाँ पे आ जाता है। तुम सही थी, मैरी ने तुम्हारी जान बचाई है। अबे असल मसला तो एरी के साथ था, उसने सब कुछ किया है कि जब भी दरवाजे में नॉक होती है और डिटेक्टिव चेक करता है तो एक चाकू सीधा डिटेक्टिव के अंदर घुस जाती है और वो बेचारा वहीं पे मारा जाता है। अब गेट तोड़ के एरी का भूत अंदर आता है और बेथ पे अटैक करता है, लेकिन वापस मैरी आ जाती है और उसकी जान बचाने लगती है और एरी के भूत को डिटेक्टिव के फोन के अंदर घुसा देती है और बच गई बेथ। अब डिटेक्टिव के मुंह से भी कैंटी निकलती है और उसके मोबाइल से नया नंबर डायल होने लगता है और बेथ ये सब कुछ देख रही होती है और बस इसके साथ मूवी एंड। मतलब ये सब कुछ रुका नहीं है, ये तो बच गई, अब कोई और मरेगा। आपको कैसी लगी मूवी मुझे comment बॉक्स में बताना। इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।